नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों कैसा हो? अगर आपकी फसल में लगाई हुई आपकी दवाइयों की लागत, खाद की लागत और साथ ही साथ जो सिंचाई की लागत है वो बिल्कुल आधी हो जाए तो ऐसा मुमकिन है इस प्रोडक्ट की वजह से, जिसको मार्केट में Agri 82 के नाम से जानते हैं। ये वेस्टीज कंपनी का है दोस्तों। इसकी आज खासियत के बारे में आपको बताने वाला हूँ, जिसे जानकर शायद आप भी हैरान रह जाएंगे। दोस्तों ये हमारी दवाइयों की जो पावर होती है उसको तो बढ़ाता ही बढ़ाता है और साथ ही साथ जो हमारी मिट्टी के पोषक तत्व होते हैं, जो हमारी मिट्टी की क्वालिटी, उर्वरक शक्ति होती है, ये उसको भी बढ़ाता है और साथ ही साथ आपकी पैदावार में भी बहुत सुधार करता है। ये बहुत ही सस्ता प्रोडक्ट आ जाता है। इसके बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें कमेंट करके आप कहाँ के रहने वाले हैं और आपके यहाँ पे सरसों के और गेहूँ के क्या रेट रहते हैं, ये दोस्तों कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं Agri 82 प्रोडक्ट के बारे में डिटेल से। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए किसान भाइयों बात कर लेते हैं Agri 82 जो वेस्टीज कंपनी का प्रोडक्ट है इसके बारे में। तो दोस्तों ये प्रोडक्ट बिल्कुल बायो होने वाला है, इसके अंदर किसी भी केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है और साथ ही साथ दोस्तों ये ना तो हमें नुकसान पहुंचाएगा ना ही हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाएगा। और दोस्तों आप इसको किसी भी फंजीसाइड, पेस्टिसाइड, फर्टिलाइज़र, हर्बिसाइड के साथ में मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी केमिकल रिएक्शन देखने के लिए आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो पहले फ़ायदे की अगर हम बात करें तो अगर आप इसका इस्तेमाल सिंचाई के समय पर करते हैं, जब आप अपनी फसल को पानी लगाते हैं उस समय पर अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी फसल में जो नमी है दोस्तों बहुत ही लंबे समय तक बनी रहेगी, जिसकी वजह से क्या होगा, आपको जल्दी से सिंचाई करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और पानी की भी बचत होगी और आपके समय की भी बचत होने वाली है। तो अगर हम इसकी मात्रा की बात करें तो आपको जिस समय पर आप पानी अपनी फसल में छोड़ते हैं तो उस समय पर आपको इसको बूंद बूंद करके अपनी पूरी फसल में दे देना है, पानी के साथ छोड़ देना है। इसकी मात्रा की अगर हम बात करें तो आपको एक एकड़ में लगभग 200 एम एल का इस्तेमाल करना है। 200 एम एल दवाई आपको लगने वाली है आपकी एक एकड़ फसल में। इसके इस्तेमाल से आप पानी की बचत तो कर ही सकते हैं, साथ ही में अगर हम इसके दूसरे फ़ायदे की बात करें तो आप जब इसका इस्तेमाल किसी भी दवाई में मिलाकर, किसी भी पेस्टिसाइड में मिलाकर या किसी भी प्रकार के हर्बिसाइड, फंजीसाइड में मिलाकर इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो दवाई की पावर होती है उसको ये क्या करता है, एक तरीके से कम से कम 30 से 40% तक बढ़ा देता है। 30 से 40% अगर आपकी दवाई की पावर बढ़ जाएगी तो आपकी जो दवाई की लागत है दोस्तों वो भी कम होने वाली है। जो दवाई आपकी 100 लीटर में 100 एम एल डाल रहे थे उसको 75 एम एल आपकी हो जाएगी, जिससे क्या होगा, आपको दवाई की जो मात्रा है वो कम लेनी पड़ेगी और आपका पावर भी आपकी बढ़ जाएगी, जिससे आपको जो दवाइयों की क्षमता है लगाने की, उसमें भी आपको मुनाफा देखने के लिए मिलेगा। अब बात करें अगर तीसरे फ़ायदे की, तो तीसरा फ़ायदा ये क्या करता है, आप जब इसका स्प्रे अपने पौधों पर करेंगे तो कई बार अगर क्या होता है किसान भाइयों, जो हमारे पौधे होते हैं उन पर जब आप स्प्रे मारते हैं तो बहुत सारी दवाई जो है पत्तों से छुटकर नीचे ज़मीन पर गिरने लगती है। पूरे जब आप तर करके किसी दवाई का इस्तेमाल कर रहे हैं पौधे पर, तो वो जो दवाई है वो ज़मीन में जाती है। ज़मीन पर जाती है तो दोस्तों हमारी जो मिट्टी की उर्वरकता है वो कहीं ना कहीं ख़राब होती है, जिसके कारण आपकी फसल की पैदावार भी इफ़ेक्ट होती है और ना आपको वो क्वालिटी मिल पाती है। तो अगर आप इसका इस्तेमाल किसी जब स्प्रे करते समय पर किसी दवाई के साथ करते हैं तो ये पत्तियों पर दवाई को बिल्कुल चिपका देता है, जिससे क्या होता है पानी की बूंद आपकी पत्तियों से छुटकर नीचे नहीं गिरने वाली। इससे आपकी जो दवाई का असर है वो काफ़ी लंबे समय तक रहेगा और अच्छे रिजल्ट आपको दवाई के देखने के लिए मिलेंगे। और दोस्तों चौथे फ़ायदे की अगर हम बात करें तो इसके अंदर ट्रांसल्यूमिनर एक्शन देखने के लिए आपको मिलता है, जो क्या करता है पत्ती के आर पार दवाई को निकालता है। अगर पत्ती के ऊपर भी खाली दवाई जा रही है तो एक तरीके से ये पत्ती के आर पार हो सकता है, जो कीट है या बीमारी है वो पत्ते के नीचे की साइड है, तो ये दवाई को पत्ते के आर पार निकाल देता है और जो काम करना है दवाई को वो पूरा काम आपको देखने के लिए मिलेगा। बात कर लेते हैं दोस्तों इसके पाँचवें फ़ायदे के बारे में। तो इसके अंदर दोस्तों होमोजीनियस मिक्सचर, एक कई बार आपने देखा होगा आपकी जो पानी वाली जो टंकी है जिससे आप स्प्रे करते हैं, किसी पाउडर का स्प्रे करते हैं, तो जो पाउडर होता है वो आपकी टंकी में जब लास्ट में नीचे बैठ जाता है। तो अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे पाउडर के साथ में, किसी फंजीसाइड के साथ में, तो ये हमारे पाउडर को एक समान पानी में घोल देता है और ये पाउडर को नीचे नहीं बैठने देता है। इससे क्या होता है, पूरी फसल में आपके जो पाउडर है वो एक समान दवाई की मात्रा आपकी पौधों पर जाएगी और अच्छे से रिजल्ट काम करेगी अपना। चलिए अब बात करते हैं इसके छठे फ़ायदे के बारे में। दोस्तों छठा काम जो है ये पौधों को हरा भरा भी रखता है और साथ ही साथ जो आपकी मिट्टी की उर्वरक शक्ति है ये उसको भी बढ़ाता है। ये तो हो गए दोस्तों इसके फ़ायदे। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई भी नुकसान नहीं है, ना तो इसको एनवायरनमेंट की, हमारे पर्यावरण को भी बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाता है और ना ही हमारी खेती को या हमारे पौधों को नुकसान पहुंचाता है। वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही जानकारी के साथ। अगर आप और वीडियोस देखना चाहते हैं तो कमेंट करके आप बता सकते हैं आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, उस टॉपिक पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। राम राम दोस्तों।